रख्षा दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की पोस्ट मांक्ट अनलिसिस के अंदर में अब देखरें जैसे बजार टंबल कर रहा है बलट बात हम दी डलाल स्वीट कहा जा रहा है बजार किर रहा है बहुत भेंग कर तरीके से क्या मार्केट क्रेश होगी क्या बजार वापस से 40%, 50%, 70% क्राश रहाएगा इन सभी सवालों के जवाब इसी वीडियो में देखने वाले है तो प्लीज वीडियो को अंतर बेखना बहुत सीरेस वीडियो है तो दोस्तों प्लीज अपने जितने भी ट्रीडिंग सर्कल है वाट्सएप ग्रूप्स हैं या और बूती से खड़े रहते हैं यह बड़ा इंपॉटेंट है ति कि बजार में टराना पर आसाने बजार में क्रैश हो गया गया वहाग जाओ बढ़ आसान है बट यह बहुत इंपॉटेंट है कि हमें समझ में आ जाए कि ऐसी सिच्वेशन में करना क्या है पहले समझ लेते यहां पर उससे बड़ा वाइरस बजार में पेनिटेट कर रहा है। जिस वाइरस का नाम है यूप्रेन और रशिया की लड़ाई। तो सो कहा जाता है जब दो बिलिया लड़ रही होती तो बंदर फाइदा उठाते हैं, यहाँ पे बंदर की भूमी का निभा रहा है अमेरिका, तो सो पूरी स्टोरी को कवर करने कोशिश नहीं कहुंगा, पहले भी बहुत सा यूटूबर्स ने यूक्रेन और रशिया की पू बहुत अच्छे दिखना समझना, बने रहो, पहले समझ लेते हैं, यूक्रेन ने क्रीमिया को जब इन्वेड किया था, तो बिसिकली वो एक सूपर पाउर की एक ताकत थी, जो उनने यूक्रेन के ओपर दिखाई थी, अब कहानी आती है कि जो गैस सप्लाई रशिया करता ह है, ठ्रू यूक्रेन, ठ्रू पॉलेंड, बहुत सा यूरोपन कंट्री में, स्पेशली जर्मनी में, अब यहां पे जो पाइपलाइन वो यूज करता है, जिस देश से वो जाती है, वहां पे उसको एक टैरिफ देना पड़ता है, एक चार्जिस देना पड़ता है, भी मेर होगा, एक सरचार्ज पेकरना होगा, एक चार्ज पेकरना होगा, बिसिकले खर्चा देना होता है, एक कमिशन पेकरनी होती है, यहां पे जो कमिशन रश्या यूक्रेन को पेकरता है, वो उसकी टोटल जीडीप का 4% के आसपास कांट करता है, सोच रखते हैं, जीडीप का 4 परसेंट के असपास जो कमाई रश्या को इस गैस पाइपलाइन के बिजन से होती है वो पूरी रश्या की जीडिवी का 40% के आसपास कंट्रीविट करते हैं कितना बड़ा बिजन से हैं अब कंट्री क्यों नहीं चाहिए उसकी खर्चे बचे पहली बात तो रश्या का युग कंट्री बाइपास हो जाती है अब हर इंसान को अपना एक हक है कि अपने खर्चे बचाने का ठीक हर कंट्री को अपने खर्चे बचाने का अपनी का सॉलिड बनाने का बट यहां पे अगर यह सेकिंड पाइप्लाइन अप्रू हो जाती है तो यहां पे सबसे बड़ा घाट प'reब सैदा हुबर, यूकुरियन की एकौनमी को, तो यूकुरियन नहीं चाहता भी है, अमेरिक को थौ सबी नुकूररू को भी है, अमेरिका को क्या सीधा नुकूरू सिमझ देशिए जब रशिया जर्मनी में और यूरोप के बंखे देशों में गया ससप्लाई करता है, अम यह जैंगी तो अमेरीका को बिजनस का लॉस होना ही वैंद अब समझ लिए रशीया अमेरिका दो बड़े दिगज कंट्रीस हैं अब अमेरिका का एक बहुत रीसेंट एक स्टेटमेंट आया कि भई रशीया कभी भी लड़ाई कर सकता है यूक्रीन के ओपर में कर राई कर सकत प्रहाइब पुरा वर्ल्ड तो क्या वर्ल्ड इस तीसरी वर्ल्ड वार को जेलने के लिए तयार है लास्ट टाइम जब यूक्रेन रशिया की लड़ाई वी थी वहां को 14,000 से जादा लोग माने गए थे उल्लाखों लोग गायल हुए थे क्या हम फिर से तयार है कि हम किसी का का पकु 절rah, कभी इंडिया रस्या का पक्ष लेगा यां निया- अमेरिका का पक्ष लगा या क्या कर। चायना कि तर से लड़ेगा 잡ा किव व्स हम में जा सकते हो नहीं कोई भी country उस economical breakdown के लिए तयार रही है मैं आपको बता जीता हूं बहुत सीरी साल से मांकेट में व हूं क्यों साल मेंने बहुत सारी उदाय देखे है मांकेट के बहुत सा news के साथ में मैंने अще सारी डाउन नहीं करें इसका मेरा अपना प्योरली प्योरली मेरा मानना है लोग मुझे इसी के लिए बिल्कुल कुछ भी कह सकते हैं लोग कह सकते हैं इसको बिल्कुल भी नॉलिज नी है मैं वह भी समझने को थार हूँ मैं अपना मत आपके सामने रख रहा हूँ ये बिल्कुल भी बाइस नहीं है ना ही किसी से inspired है मुझे क्या लगता है आप समझ लिजिए मुझे हमेशा से ये लगा है कि जब भी बजार की valuations high होती है FIs को, FPIs को जब नया पैसा लगाना होता है तो बजार में कोई ने कोई बवंडर खड़ा किया जाता है कोई news पैदा की जाती है जिसके basis पे market में corrections आती है मैं हमेशा से आपको कहता है corrections are good for the market आप हमेशा money management के साथ काम कीजिए बहुत बहुत पैसा बनता है इस market में मुझे एक बात रही है सबके सब दिगज इन्वेस्टर्स profit booking तो करते ही है बट दुबारा तयार होते है नए भाव पे माल लेने के लिए they are ready to buy equity at good valuations yes this is how smart people work and this is the reason why they are getting richer day by day क्यों 4-5% लोगों के बीच में ये economy summit के रह जाती है क्यों 4-5% लोगों के बीच में ये पैसा बढ़के रहा जाता है क्योंकि वो smart है they are intelligent they are ready for the corrections अब इस लड़ाई के चकर में हो कहा रहा है आप समझ के दिखिए equity में तो fall आ ही रहा है interest rate हाई हो जाएंगे FED एक तरफ से कहाता देखिए कितनी news का भूचा लिकता हम बनाये जारे कब जब nifty साड़े 7,000 से बढ़के 18,000 चली आती है पुरे world की economy के stock markets बढ़के कहां से कहां चली आती है पुरा 100% revival हो चुगा है stock markets का सबकी P बड़ी high पे है सबकी valuations बड़ी high पे अब इतनी high valuations पे, FPI's, FI's कहां पैसा लगाएंगे बताइए emerging economies जैसे इंडिया, बंगलादेश, यहां वहां लोग जाते हैं, FI's जाते हैं investment करने के लिए बट अगर valuations easy नहीं होंगी तो valuations को हलका करने के लिए क्या किया जैका पे यारी कौन है, यह FI's, FPI's कौन है 1992 में जब पहली बार FI's इंडिया में आए थे उससे पहले market में क्या moment होख तरी आपको मालूम होगा 2000 में सरकार में हिंदुस्तानी गवर्नमेंट में एक बहुत ही बड़ी चीज लांच वी that was called as PE notes, participating notes सिर्फ और सिर्फ valid है इंडिया में investment करने के लिए और किस चीज के लिए, यहां पे आप एक legal process को छोड़ के without even taking permission of SEBI, आप registered हो सकते हैं एक country में, वो country कौन सी है, एक मातर इंडिया भी यहां पे पैसा लगा सकते हैं, कहां पे, only in Indian stock market and do you believe, at present, एक लाख करोड से जादा की investment peanuts के तरू हो चुकिया, एक लाख करोड से जादा बजार में होता क्या देखिए, कहा एक चीज यह भी कही जाती है कि यह कही न कही न, जो black money है, money laundering है यह उसका root है बहुत बड़ा, कैसे है जितना भी black money, भार के Swiss bank में, XSBC में है भार के tax seven countries में, Malaysia या दूसरी countries में, Singapore में यहाँ पे पैसा पाग भाग है सरकारे शोर मचाती है, कि यह पैसा कब भार आएगा, कौन भार लेका आएगा हम इतने लोगों को पकड़ के ले आएएगे, इतने पैसे को देश में ले आएएगे, कैसे ले आएएगे stock market पे निवेश कर सकता है, खाली उस P notes के जरीवे, और ये पूरा का पूरा transferable है, आप सुचके दिखिए, जिसके पास ये P note है, वो ही इसका मालिक है, किसी के नाम पे नहीं होता है, एक number रहता है basically, इसके उपर इसका जो अगर आपको सच जानना है, तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इसको पड़ सकते हैं, मैंने पहले इसके उपर आपके वीडियो बनाया है, से भी क्या है, बिसके कहा नहीं कहा है, सोचे देखे, what is P note or P N, it is an instrument issued by a registered foreign institutional investor FII to an overseas investor who wish to invest in Indian stock markets without registering themselves with the market regulator SEBI, चौंक है आप, कोई regulation की जरूद नहीं, कोई registration की जरूद नहीं है, SEBI permitted foreign institutional investors to register and participate in Indian stock market in 1992, 1992 में पहली बार वो आये थे, 2000 में unique Indian invention बड़ी जबरदस्त statement है, unique Indian invention हमने खोज की है, सोच के देखे, खोज की है, क्या जरूद थी इस खोज की? अरे पैसी सीधे route से आते ना, पैसा लगाना है, अपने आपको FII register कराओ, legal route से आओ, SEBI permission देगी पैसा लगाने के लिए तो पैसा लगा हमाई देश में, कोई जरूद नहीं थी, एक invention खोज की, जैसे हमने कोई नया rocket ढूंड लिया, कोई नया ग्रहय उपग्रहय ढूंड लिया हमने आ, बहुत तरी तरीके से कोई 5G, 7G, 9G technology हमने ढूंड लियो, 2000 में बैठे बैठे, started in 2000 by SEBI to enable foreign corporates and high net worth investors, कौन है, high net worth investors, यह सब हैं, जो काला धन पैदा करते हैं, enter the Indian market without having to go through the process of registering as foreign institutional investor, FIs registered भी नहीं होना चाहतें, यह सारा का सारा पैसा stock market में आता है, 1,00,000 करोड भाई, आप इसको भिश्वास में करो, आप डालो latest P notes investment डालो, Google करो ना, 1,02,000 करोड देखो भाई साभी देखो, मार दो लाग, 18 में सबसे high था, 1,00,000 करोड के आसपास में, और अभी September का डेटा है, 97,000 करोड के आसपास का, यह September का है, August का डेटा है, अगर यहां पर ओ थोड़ा करनी कोशिश करें, P notes investment as on January 2022, चलो, यह तो मिल जाएगा latest, यह देखे, December तक का डेटा वेलिबल है, 95,000 करोड का माल, P note काम कैसे करते हैं, सबसे बड़ी बात क्या है, वो समनी कोशिश करते हैं, कि आपने P note लेका, पैसा बैंक में पड़ा है, पैसा हिंदुस्तान में नहीं आ रहा है, उस एक certificate के basis पे, आप FIs को permission दे लेते हो, कि आप हमारे यहां पे equity purchase कर सकते हो, आपको और मुझे अगर 10 रुपे का share भी खरीदना है, तो पहले broker को advance में पैसा देना है, से भी हमारे नहीं तो rules बना देती है, कि बाई, जब तक आपका advance minimum margin नहीं होगा, आप shares नहीं खरीद सकते हैं, P notes वालों के लिए कोई भी minimum margin के requirement नहीं, अब होता क्या है, ब्लैक का पैसा पढ़ा है HSBC bank में, या किसी भी फ़ला फ़ला bank में, किसी bank के ऊपर personally मैं कोई target करना नहीं चाहरू, बढ़ा किसी भी tax 7 country में, tax 7 bank के अंदर में, आपका black का पैसा पढ़ा हुए, जिसका कोई लेंदेन आप बाइट में नहीं कर सकते हैं, उसके basis पे, आप एक bank guarantee की तरह से, एक signature रहता है उसके उपर में, एक sign के basis पे कि हाँ, बैंक कहता है, मैं जिम्मेदार हूँ, यह पैसे मेरे पास पढ़े हुए है, लोग, आप जाके इंडिया में आके पैसा लगाते हो, पैसा लगाते हो, आप यहाँ पे equity को उठा के ले जाते हो, 200 से 2000 कर देते हो, अब 200 से 2000 करके जब माल बेचने पे आएंगे, profit booking करने में, कि 2000 का माल गिरके 1200 भी रह सकता है, क्योंकि heavy selling होगी, होगान मेरी आपकी selling से कौन सा बजार गिरता है, मेरी आपकी buying से कौन सा बजार बढ़ता है, यह बजार बढ़ता हो गिरता है, FIIs की selling और buying से, पिछले एक साल से, अगर का सबसे पहला लिंक है, मैं आपके सामने proof रहता हूँ, प्रतक्षिकों प्रमान के आवशकता नहीं है, कहाता है हिंदी में, यह यहां से देते हैं, April 2021 से, April, May, June, July, August, September, October, November, December, Gen, Feb, this is 11th month going on guys, 11 में महीने से यह selling चल रही है, लगातार selling चल रही है, बजार कहां है, बजार कोई hedging hedging नहीं होती मेरे साथे, यह प्योर प्योर एक exit route है, mutual fund से एक exit route है, कि भी FIS माल बेचेंगे खरीद है का कौन, 24 गंटे कौन बाहर रहेगा, 24 गंटे आप और में बाहर है, this is the black truth of stock market, यही अकाला से stock market का, कि हाँ यह सारा का सारा पैसा मिली बगत है, total मिली बगत है, सारा black money, एकदम route हो गया, यहां से जब माल बेच के लेके जाएंगे, तो उनका payout किस में होगा, white में, एक number के white में, यहां वो tax pay करेंगे, payouts लेके जाएंगे, पूरा का पूरा पैसा white convert होता है, through stock markets, इसका proof देख लिजिए, मैं अपनी बात नहीं करा हूँ, यह भी Wikipedia के कितना बड़ा एक, वो है, मतबेद है, whereas all FIs have to compulsory get rates, जबकि होना चाहिए, ease of trading, trading through participating notes is easy because participating notes are like contract notes, transferable by endorsement and delivery, जिसके पास वो है, वो उसका मालिक है, कोई तकलीफ नहीं है, tax benefit है, यह money laundering, दिखे जो मैं आपको कहा रहा हूँ, लिखा हूँ है, मैंने लिखा गूगल पोल रहा पी-notes are becoming a favorite with a host of Indian money, Indian money launderers who use them to first take funds out of the country through Havala and then get it back through peanuts, सोच के देखिए, यह मैं कह रहा हूँ, यह मैंने कह रहा हूँ, यह Google कह रहा हूँ, guys, थोड़ी सी महनत क्या कीजिए, research क्या कीजिए, देखा कीजिए क्या चल रहा है मैं असपस में, blindly किसी चीज़ पर भरसामत कीजि यह भही लोग है, तिब 100 का माल खरीते हुए, 1200, 2000, 2000 लेके चले जाते हैं, तो इनकी buying average 200, 300, 400 पर क्या आती है, 1200 पर माल बेशें लगते हैं, गरते गरते हैं, गरते कुछ 800, 900,000 ग्या जाती है, 500, 600 पर अपने पैसे को 4-5 गुना, 6 गुना कर लेते हैं, लोग बैठके, पैसा है ही नहीं, आपने कोई investment नहीं, आपने मैंने advance पैसा लगाया है, और FIs ने जो peanuts के तुरे registered है, मतलब से भी में registered है ही नहीं है, वो पैसा लगा रहे हैं, बजार के अंदर में, पैसे को multiply कर रहे हैं, सारा पैसा black का white करने हैं में लगे हुए, पहले money laundering करते हैं, पैसा भाहर बेशते हैं, उसको peanuts से register करा के यहां आते है, stock market में माल उठाते हैं, उठाते हैं चले जाते हैं, और F&O के जिते भी दोस्तों सोक्तों से जम के buying होती है, option से पैसा बनाते हैं, future से पैसा बनाते हैं, हर जोर पैसा बनाते हैं, और हम और आप क्या करते हैं, हम आप strategies जूनते देख सकते हैं, आपको stock market में रहने का अधिकार नहीं है, क्योंकि शायद उनको माल माल बेचने पर आते हैं तो शायद 1000 का माल 500 आयाता है, तो आपको portfolio 500 गिर सकता है, 50% गिर सकता है, आपको क्या करना चाहिए, इसलिए the most important discipline is money management, आपके पास हमेशा spare पैसा होना चाहिए, आप गलतियां कर सकते हैं, गलती करके सीखना बहुत बढ़ी बात है, आपको आता नहीं हो, ये future options नहीं करते हैं, पैसा बनाते हैं, लोग, सोचइए बजार में call put के अपने क्या value है, कोई value नहीं है, इक्विटी चलेगी तो उसकी call बढ़ेगी, put गिरेगी, समले जिए golden rule देने जिए equity बढ़ेगी, तो automatically match है, calculations है, कि call का rate बढ़ेगा, put का rate गिरेगा, वैसे ही जब equity का भाव गिरता है, तो put का भाव बढ़ता है, call का भाव गिरता है, call बेचने को, put बेचने को, हम option writing कहते हैं, call buy करने को, put buy करने को, हम option buying कहते हैं, यह लोग option buying भी करते हैं, यह लोग option selling भी करते हैं, यह कब करते हैं, चमिन को पता है, मैं equity खरीदने वाला हूँ, तो call buy करते हैं, साथ में put को right करते हैं, फिर उसके बाद equity खरीदते हैं, option से पैसा automatically आ जाते हैं, और हम और आप क्या कर लोगों को basic clear नहीं थे कि आपको in the money क्या होती है out of the money क्या होती है add the money क्या होती है लेनी चाहिए कौन सी बेचनी चाहिए कौन सी यह भी नहीं पता होता है guys मैं यहाँ पर किसी class की marketing नहीं करहा हूँ बट मैं आपको जगाने कोशिश करहा हूँ कि बजार के इन crashes में क्या हम डर ट्रेंड लाइन तो उठाओ यार उठागे मार्क करो ना क्या सपोर्ट दिखाए देली पे वीकली पे मंतली पे करो यह तो कर सकते नो प्रफेशनल बाद में बनेंगे बेसिक्स तो बन सकते हैं सपोर्ट क्या दिखाए दे रहा है वह सपोर्ट पे है 16800 पे निफ्टी इंफलेशन बहुत आयां ति मार्किट की क्येट का पी सबसे महंग है कि सबसे महा है चानी सवारा दा पैस है इंडिया मैं आसकता है पूरी मार्केट खा सकते हैं पूरे ब्लैक के पैसे को बाद में वाइट कनवर्क कर ये लोग लेकी चले जाएंगे फिर बजार नीचे आएगा फिर बजार उपर जाएगा आप क्या करोगे आप बजार से बाहर हो जाओगे आज बजार प्रॉमिस करना है अपने आपको प्रॉमिस क सब्सक्राइब करेंग चाहिए रएक हैं आपर हुएं बजार से बाहर होना नहीं है आपको important support हुणने अपने stocks के अपने nifty के bank nifty के आपको invest करना है आपको average करना है अरे बजार में investor बने ही कोशिश करो trading opportunity मिल जाएंगी अब ऐसे time पर जो आपको रहते है world war 3 होने वाला है कि who can afford this world war 3 भाई कोई नहीं करेगा इंडिया तो किसी को भी support जाए जाएगा कुछ पोरेंड को समझाए जाएगा चारो देशन को समझा जाए जाएगा हमोरा परशान हो जाएगी यह crude ने भागना था भागा लिया हुए दो तरह के gold होते एक तो yellow gold एक black gold yellow gold भी से भाग रहा है यह ना पर black gold भाग तरीके से भाग रहा है यह वही crude है यह वही crude है जब एक टाइम पर minus हो गया था इसका price आप समझ सकते है minus इतना surplus हो गया था minus के भाग थेज गया है सोचके दिखे वही crude आज 7000 रुपे का भाग चल रहा है सोचके दिखे वही gold आज 50,000 टच करने को है तो क्या gold एक लाग हो जाएगा gold एक लाग हो जाएगा तो एक्विटी तो फिर 2000 जार नीची निफ्टी है ना ऐसा होना चीए ऐसा कभी नहीं हो गया असली value असली पैसा असली liquidity equity markets में है पूरे world में equity markets से अच्छी growth कहीं नहीं हो दिख currencies में बहुक बढ़ा volume है पर currencies में trading है investment is only done in equities Fed अगर rate बढ़ा देगा तो क्या होगा क्या पूरा world अबरबाद हो जाएगा नहीं अज बढ़ाएगा कच गिरेगा आज inflation इतनी high है inflation करब करने के लिए money market operations किये आते हैं banking operations किये आते हैं जिनको हम equity valuation सही हुई तो debt में debt की rate of interest से किसी को पैसा नहीं बनने वाले हो हाँ भी पढ़ा पैसा बरबाद हो रहा है सूचके देखेए पर debt क्या लगता है safe है पहले 0.25 मिल रहा था 0.5 पिसस पॉइंट एक्स्ट्रा मिल रहा है ठीक है अगर युक्रेण की लडाई हो भी जाएगी तो भी बजार नीचे आएगा तो भी valuation सची होगी सोचके देखिए तो और valuation सची होगी बड़े investors वह 4% लोग जो बजार को रूल करते हैं वह फिर से 4% से 5% लोग फिर बजार में आएंगे फिर valuation में माल उठाएंगे क्या होगा आपको मुझे 10 लाग 20 लाग का नुक्सान होने वाले हजार 2000 अपनी पून जी के हिसाब से उन लोगों को 10,000 क्रोड का नुक्सान होगा किसी को 50,000 क्रोड का नुक्सान होगा बट क्या वो जेलेंगे नहीं उनके पास इतना ही अब यहां तक आते आते कोई ऐसी पॉलिटिकल नियूस निकल का है जी ओ पॉलिटिकल नियूस की रही नहीं दोनों देश मान गए एसी लड़ाई के समावने घट गई है रशिया ने अपने टूप्स को पीछे ले लिया है आज एक लाग लाग टूप्स वहां पे तैनात क क्या भश्यच्चे वकता हो जोती क्यों कि वह इन्ını करने करने वाला है तो आकोन होते लोगो ढ़ाने वाले चलो ढखा रहे पोई पास का यहईता पैसा लगा ठा यहां पैसा लगा था उसके बार बज़ गया था थिखे अब बजार क्या पूरा-पूरा धॉयोशन्स खटम हो जाएगी किया पूरा पूरा ऊंत्य हैं को डाई कि और लुवित कि भी किया है उसके बाद आपको average करनेंगा मुखा का मिलेगा 15,950 के बाद 15,460 का यह major support है इसके नीचे कोई लड़ा जी नहीं हुगी आप समझ लो यहां से बजार आएगा यहां से बजार जब इस बाद चलेगा तो बहुत यह बड़े चलने वाला यहां पर लोन लेना यहां किसे दोस्ते पैसा मांगना है मांगने लेना कोई दिकर नहीं 15,000 पैसे लगाएगे बजार और गेरे का और पैसे लगाएगे पर कमसे हर भाव पे धरेंगे नहीं समझेंगे कि उस टाइम पे यह पोलिटिकल सिचेशन क्या चल रही है बजार की वैलिशन क्या होई है गीर ग्रीट फैक्टर कैसा सब चीज़ चेक करेंगे हम MMI चेक कर लेंगे चलो गूगल पर आते हैं देखते हैं मार्केट का मूड क्या है मार्केट मूड इंडेक्स डालो मार्केट पूट इंडेक्स है क्या चलो टेकर टेप का पहला लिंक आ रहा है आते हैं इससे बढ़िया आपको गेम नहीं दिखा देगा कि लोग कैसा सोच रहे है लोगों को फीलिंग क्या है आपको बजारे माल कब बेचना चाहिए तो मार्केट डर के जोन में जा रहा है लोग डर रहे है कुर प्राइस बढ़ रहे है इंडेशन हाई है फैट अपना रेट बढ़ा देगा सोचे जब चारो तरसे नेगिटिव डरावनी नियूस आए आप सोच के ठीए गबराहट का जोन मतलब वो बड़े लोग आपको डरा रहे है मार्केट से बाहर करने के लिए आपको डरना नहीं है यू डोन्ट हैव तो गेट आउड अट अट नाओ बिकॉस मार्केट मूट इंडेक्स है लोग डरे हुए है कौन डरा रहा है फैट डरा रहा है बड़ा देंगे बड़ा दो बापस घड़ा होगे नहीं क्या घड़ाना पड़ेगा ना कोई बात नहीं यूक्रेन रशिया डरा रहे लड़ाई करेंगे कर लो कौन मरेगा तुम्हाई लोग मरने वाले है दुनिया जो उसमें पाइटिसपेट करेंगी बहुत पैसा लगा दिया है बहुत बड़िया और इस गैस के पाइपलाईंग के धंदे से उसको बहुत अच्छा रिवेन्यू आता है वो इसको नहीं लूज करेगा अमेरिका हमेशा से वोल्ड पार रहा है पहले वो ट्रेड वार की बात करता है चैना के साथ- तो चयना को चॉल ऑब खतम कर पाया नहीं कर पाया नहीं वो यहां लड़ पाएगा नहीं लड़ेंगा वसका से आदत हमेशा इस माट्स को नहीं ड़ंड़ पएगा अब हमें रग्यकी कुरूश के परते प्रैस physicist इंफलेशन ड़रागी खाने में कंजूसी नहीं की ना सेल लगती है कपड़ों में तो आज एक्स्ट्रा कपड़े खरीद के लाते होना चाहिए जरूर्त हो या ना हो तो कहा इंफलेशन है इंफलेशन की इंडेक्स को काउंट करने के लिए उसमें अंडे का भाव दिखाया थे कि अंडा पहले दू असक्रा के या जोड़ेशन करती हुए एसे जोन में अंटर करने वाली है जहां पे आपको अच्छे मों के मिले वाले है तो मेरी दोस्तों मेरी आपनोरी से हाथ जुड़ के बिदती है इस बावर नहीं होना इस ब्लुक को बदशार को बदनाती करना यहां पे मुक ड्वू मोके में जिन लोगों ने 2019 के COVID के crash में पैसा लगाया, वो बहुत जल्दी करोड़ पती बन गए, उनका पैसा बहुत जल्दी लखपती में कन्मट हो गया, एक लाख वाले का माल 20 लाख हो गया, 20 लाख वाले का एक करोड़ और एक करोड़ वाले का 100 करोड़, यह वो लोग थे जिन्होंने ऐसे मोके का फाज़ा उठाया, यह फिर से मोका है, any crash, any correction is good for you and me, हमें यहाँ पे माल उठाने के लितियार होना है, guys, बिल्कुल भी नहीं डराऊँगा, बिल्कुल भी नहीं डराऊँगा, मैं आपको motivate करता आया हूँ, मैं हमेशा से कहता हूँ कि yes, market is just a number game, त trading fraternity के लोग हैं, या investment fraternity के लोग हैं, किसी को भी डगाना नहीं है, अगर आप भी चाहते हैं, लोग की रियल मदद करना, तो इस वीडियो को फ्लीज शेर करना मत बूलेगा, comment कीजिएगा, नीचे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, नहीं अच्छी लगी हो, तब भी comment कीजिएगा, आप भी comments को personally बढ़ता हूँ, चलिए मिलते हैं फिक किसी नहीं interesting और informative वीडियो में, अगर आपने चैनल को अभी तक subscribe नहीं है, subscribe कर लीजे, subscribe करने के साथ, आपने bell notification को hit कर दाना बूले, तब ही आप मेरी किसी भी वीडियो को notification पापाएंगे, मिलते हैं कि झाली वीडियो में, तेके, बबबए, जहीं